क्या आप भी वही पुराने ढनाग से जीत ignored क्या आप हर दिन एक ही तरह की दिन्चर्या में फंसे हुए महसूस करते हैं जैसे कि आप एक अंतहीन चक्र में घूम रहे हूं क्या आप फंसा हुआ महसूस करते हैं, उन आदतों से मुक्त होने में असमर्थ हैं जो अब आपके लिए अच्छी नहीं है ये एक ऐसा अनुभव है जो हम में से कई लोगों ने महसूस किया है जैसे कि हम अपने ही बनाए हुए जाल में फंस गए हो हम सभी को जीवन में ऐसे पल आते हैं जहां हम खुद से बदलाव का वादा करते हैं लेकिन वापस वहीं पहुँच जाते हैं जना से हमें शुरुवात की थी यह निराशा जनक हो सकता है लेकिन यह भी एक संकेत है कि हमें अपने दृष्टिकोन को बदलने की हाश्शकता है लेकिन क्या होगा अगर कोई रास्ता हो उस्थाई परिवर्तन का रास्ता एक ऐसा रास्ता जो हमें न केवल उस्थाई राहत दे वरकिन हमारे जिवन के पूरी तरह से बदलने की है एक ऐसी जिन्दगी की कल्पना करें जहां आपके पास इन खुद बनाई सीमाओं के पोईने की थाकते हैं यह एक ऐसी दुनिया है जहां आप अपने सबसे बड़े सफने को साकार कर सकें और अपनी पूरी क्षमता को प्यार कर सकें एक ऐसी जिन्दगी जहां आप पुरानी आदतों पर बोज उता सकें और सच्चे बदलाव की आजादी को रखना सकें यह समझना कि कौन सी आदतें और सोच हमें पीछे खीच रही है पहला कदम है किसी भी बदलाव के लिए पहला कदम है उसकी जरूरत को स्विकार करना यह स्विकार करना कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलने की आवश्यक्ता है एक महत्वपून मोड है यह आईने में देखने और अपने जीवन के उन प्षेत्रों का इमानदारी से आकलंग करने की सकते हैं जो अब हमारी सेवा नहीं पानी है यह आपने लिक्ष्ण का समय है जहां हम अपने जीवन के पहत तहनी को ध्यान से देखते हैं यह उनकाटा उन गहें जमा चुकी आज़तों और सोच ख़ग्याओं को परचानने के बारे जो हमें परिचित से बांगे रहे हैं तब भी जब यह हमें खुशय या संतुष्टी नहीं गुपा यह एक कथिन कद्विया हो सकती है लेकिन यह आवश्यक है अगर हम वास्ताव में अपने जीवन में बदलाव लें जाते हैं छोटे-छोटे कदम उठाना भी महत्तों को हैं यह एक नई हॉबी शुरू करने, छोटे लक्षे निर्धारित करने या अपने दैनिक जीवन में छोटे-छोटे बदलाव करने जैसा हो सकता है यह छोटे कदम हमें बड़े बदलाव की ओर ले जाते हैं जब हम इन छोटे लक्षों को प्राप्त का कुवरताब करते हैं तो हमें एक नई उर्जा और आत्म विश्वास मिलता है यह हमें यह विश्वास दिलाता है कि हम बड़े बदलाव भी कर सकते हैं समर्थन भी महत्तुपूर्ण है अपने दोस्तों परिवार या किसी समुदाय के साथ जुड़ना जो आपके बदलाव के सफर में आपका साथ दे सकते हैं बहुत सहायक हो सकता है यह हमें प्रेरित और प्रोटसाहित करता है अंत में यह यात्रा आत्मखोज, आत्मसुधार और आत्मस्विकृती की है यह हमें एक नई दिशा में ले जाती है जहां हम अपने जीवन को नए सिरे से देख सकते हैं और एक नई शुरुवात कर सकते हैं यह एक निरंतर प्रक्रिया है लेकिन ये हमें एक बेहतर और अधिक संतुष्ट जीवन के ओर ले जाती है हम में से कई लोग की तरह सारा खुद को हर साल न्यू यर्र रेजोलूशन लेते हुए पाती थी आखिरकार अपना वजन कम करना और अपनी सेहत को प्राथमिकता देना ये एक ऐसा संकल्प था जो उसे हर साल प्रेरित करता था लेकिन साथ ही उसे चुनौती भी देता था हर जन्वरी वह अटूट उत्साह के साथ शुरुवात करती पूरी लगन से जिम जाती और अपने कैलोरीज पर बारी की से लज़र रखती वह अपने खाने पीने की आदतों को बदलने के लिए नए नए तरीके अपनाती है जैसे कि हेल्दी रेसिपीज ट्राइ करना और अपने खाने का एक डाइरी में रिकॉर्ड है फिर भी जैसे जैसे हफ़ते महीनों में बदलते गए जाना-पहचाना पैटर्न फिर से ओभराता उसकी मेहनत और लगन धीरे-धीरे कम होने लगती और पुरानी आदतें फिर से सिर्ड उठाने लगती शुरू आती प्रेड़ना कम होती जाती उसकी जगए पुरानी लाल साइं और बहाने लेगाती वो जिम जाने के बजाए बहाने बहाने लगती जैसे कि आज बहुत थकान है या कल से फिर से शुरू करेंगी मार्च आते आते सारा खुद को अपनी पुरानी आदतों में वापस पाती न्यू यर रिजोलूशन एक दूर की याद बन कर रह जाती उसकी जगए निराशा और खुद को कोसने की एक जानी पहचानी भाब आ जाती वो सोचती कि क्यों हर साल वही कहनी दौराई जाती है सैरा ये सिर्ण ये सिलसला साल दर साल खुद को दौराता रहा मुझे हारा हुआ महसूस कराता रहा और मैं अपनी बदलने की क्षमता पर सवाल उठाने लगा मुझे लगता था कि शायद मैं कभी भी अपने लक्षों को हासिल नहीं कर पाऊंगी एक शाम खास तोर पर निवाश महसूस करते हुए सारा को एपिक्टीटिस के लेखन का पता चला जो आत्म नियंत्रिय और आंत्रिक शांती पर अपनी शक्षाओं के लिए जाने जाने बने एक स्टोएक फलसफर थे उसने उनकी किताब को पढ़ना शुरू किया और उनके विचारों में ढूब गई उनके शब्दों ने उसे गहराई से प्रभावित किया उसके संघर्षों पर एक नए अद्रिष्टिकोन पेश किया उसने महसूस किया कि असली चुनाती बाहरी नहीं बल्कि आंत्रिक थी उसे अपने मन को नियंत्रित करना था ना कि केवल अपने शरीर को एपिक टीटस ने सिखाया कि सची आजादी बाहरी परिस्थितियों से नहीं बल्कि अपने मन पर महारत हासिल करने से अपने आस-पास की दुनिया के प्रति अपनी परतिक्रियाओं को समझने और नियंत्रित करने से मिलती नहीं है सारा ने यह समझा कि उसे अपने विचारों और भावनाओं को निंत्रित करना होगा ताकि वह अपने लक्षियों को प्राप्त कर सके उसने अपने लक्षियों को फिर से निर्धारित किया इस बार अधिक यथार्थ वादियों और प्राप्त करने हो कि उसने छोटे-छोटे कदम उठाने शुरू किये जैसे कि हर दिन थोड़ी देर के लिए ध्यान करना और अपने विचारों को सकारात्मक रखना धीरे-धीरे उसने महसूस किया कि वह अपने लक्षियों की उर बढ़ रही है और यह उसे और भी प्रेरित करता गया सारा ने छोटे-छोटे जीतों का जश्न बनाना शुरू किया जिसने उसे आत्म विश्वास और प्रेर ना दी उसने समझा कि परिवर्दन एक लंबी प्रक्रिया है और हर छोटे कदम का लात्व है उसने अपने आप पर विश्वास करना शुरू किया और अपने संकल्प को एक नई दिशान अंततह सारा ने महसूस किया कि असली जीत अपने आपको समझने और स्वीकार करने में है उसने अपने सफर को एक नई दृष्टी से देखा और अपने आपको गर्व महसूस किया उसने सीखा कि सच्ची सफलता बाहरी परिणामों में नहीं बलकि आंतरिक शांती और संतोश में है एपिक्टीटिस एक पूर्वदास जो प्राचीन रोम में एक प्रसिद्ध दार्शनिक बन गए एक ऐसी यात्रा पर निकले जो न केवल उनके जीवन को बदल देगी बलकि अंगिनत लोगों के जीवन को भी प्रभावित करेगी ने मानवी स्थिती में गहरी अंतर दृष्टी प्रदान की उनकी शिक्षाएं आज भी हमें आत्रिक्षन और आत्म सुधार के लिए प्लेद करते उनकी शिक्षाएं स्ट्ोसिजम के सिधानतों में निहित उन चीजों पर ध्यान की इंद्रित करने के महत्व पर जोड़ देती करते हैं कि यह द्रिश्टकोंश हमें जीवन की अनिश्चितताउं के बीच भी पिनिईयोस का रिखो क्छा मुझत करुएं और जिनें हम नहीं कर सकते, उन्हें स्विकार करते हैं। यह स्विकार्यता हमें मानसिक शांती और संतुलन प्रदान करते हैं। जिससे हम बाहरी घटनाओं के प्रभाव से मुक्त हो जाते हैं। उनका मानना था कि सच्ची खुशी और संतुष्टी बाहरी परिस्तितियों से नहीं बलकि आंतरिक शान्ति से उपची है, जिसे आत्मनियंत्रण और सदाचार के माध्यम से विकसित किया जाता है। यह आंत्रिक शांती हमें जीवन की चुनोतियों का सामना करने की शक्ति देती है, जिसे आत्म नियंत्रण और सदाचार के माध्यम से विक्सित किया जाता है. आत्म नियंत्रन और आत्म अनुशासन के माध्यम से हम मानसिक शक्ति और लचीलापन प्राप्त कर सकते हैं जो हमें जीवन की कठिनाईयों का सामना करने में सक्षम बनाता है एपिक्टीटस एपिक्टीटस याद रखें, सच्ची आजादी अंदर से आती है यह हमारे मन पर महारत हासिल करने और अपने आसपास की दुनिया के प्रति अपनी प्रतिक्रियाओं को नियंत्रित करने के बारे में अन्य है यह आंत्रिक स्वतंत्रता हमें बाहरी परिस्थितियों से स्वतंत्र बनाती है यह हमारे मन पर महारत हासिल करने और अपने आसपास की दुनिया के प्रति अपनी प्रतिक्रियाओं को नियंत्रित करने के बारे में है यह मानसिक महारत हमें जीवन के अनिश्चित्ताओं के बीच भी स्थिर्ता और शांती बनाये रखने में मदद करती है Epictetus की शिक्षाएं आज विशेश रूप से प्रासंगिक है एक ऐसी दुनिया में जो अक्सर अनिश्चित्ता और तेजी से बदलाव की विशेशता होती है उनकी शिक्षाएं हमें स्थिर्ता और शान्ती प्रदान करती है जो हमें जीवन की अनिश्चित्ताओं का सामना करने में मदद करती है एक ऐसी दुनिया में जो अक्सर अनिश्चित्ता और तेजी से बदलाव की विशेशता होती है उनके शिक्षाएं हमें स्थिर्ता और शान्ती प्रदान करती है जो हमें जीवन के निश्चिताओं का सामना करने में मदद करती है वह हमें याद दिलाते हैं कि हाला कि हम अपने साथ होने वाली हर चीज को नियंतरित नहीं कर सकते हैं लेकिन हम यह नियंतरित कर सकते हैं कि हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं ये दृष्टिकोन हमें मानसिक, शान्ती और संतुलन प्रदान करता है लेकिन हम यह नियंतरित कर सकते हैं कि हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं ये दृष्टिकोन हमें मानसिक, शान्ती और संतुलन प्रदान करता है जिससे हम बाहरी घटनाओं के प्रभाव से मुक्त हो जाते हैं ये सरल लेकिन शक्तिशाली विचार हमारे जीवन को बदलने की ख्षमता रखता है हमें नकारात्मक पैटन से मुक्त होने और जीवन की अपरिहारे चुनोतियों के बीच भी आंतरिक शान्ती विकसित करने का अधिकार देता है ये हमें अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में बदलने की शक्ति देता है हमें नकारात्मक पैटर्न से मुक्त होने और जीवन की अपरिहारे चुनोतियों के बीच भी आंतरिक शान्ती विकसित करने का अधिकार देता है ये आंतरिक शान्ती हमें जीवन की चुनोतियों का सामना करने की शक्ति देती है Epictetus का ज्यान जीवन के सभी क्षेत्रों के लोगों के साथ प्रतिध्वनित हुआ मानव अस्तित्व की जटिलताओं को नेविगेट करने पर व्यावारिक मार्ग दर्शन प्रदान करता है मानव अस्तित्व की जटिलताओं को नेविगेट करने पर व्यावारिक मार्ग दर्शन प्रदान करता है उन्की जीवन की जटिलताओं का सामना करने में मदद करती है उनकी शिक्षाओं ने सांस्कृतिक और लौकिक सीमाओं को पार कर लिया आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी सद्यों पहले थी, उनकी शिक्षाएं हमें जीवन की जटिलताओं का सामना करने में मदद करती हैं आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी सद्यों पहले थी, उनकी शिक्षाएं हमें जीवन की जटिलताओं का सामना करने में मदद करती हैं उनके सिध्धानतों को समझकर और लागू करके हम अपने स्वयम के जीवन में बहुमूल्य अंतरद्रिष्टी प्राप्त कर सकते हैं सीमित पैटर्ण से मुक्त हो सकते हैं और अपनी वास्तविक शमता को अनलोग कर सकते हैं यह हमें अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में बदलने की शक्त देता हैं हम अपने स्वयम के जीवन में बहुमूल्य अंतरद्रिष्टी प्राप्त कर सकते हैं सीमित पैटर्ण से मुक्त हो सकते हैं और अपनी वास्तविक शमता को अनलोग कर सकते हैं यह हमें अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में बदलने की शक्ति देता है। सीमित पैटर्न से मुक्त हो सकते हैं और अपनी वास्तविक क्षमता को अनलॉक कर सकते हैं। एपिक्टीटिस की शिक्षाएं हमें अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में बदलने की शक्ति देती हैं, जिससे हम अपनी वास्तविक क्षमता को प्राप्त कर सकते हैं। लंबे समय तक काम करने और लगातार दबावने जॉन की सेहत और रिष्टों पर भारी असर डागा था। जिससे वह ठका हुआ और मोह भंग महसूस कर रहा था। उद्देश और अर्थ खोजने पर एपिक्टेटर्स की शिक्षाओं से प्रेवित होकर, जॉन ने आत्मखोज की यात्रा शुरू की। जॉन, मुझे एहसास हुआ कि बाहरी मानिता की मेरी खोज, मेरी अपनी खुशी और सेहत की कीमत बढ़ने थी। मैं समाज द्वारा परिभाशिन सफलता प्राप्ट करने पर इतना अधिक ध्यान के इंद्रित कर चुका था, कि मैंने अपने मूल्यों और आकांक्षाओं की उप्रेक्षा कर दे थी। जॉन ने बदलाव करने के प्रेस्पा किया। उसने अपनी उच्च वेतन वाली लेकिन असंतोश जनक मौकरी छोड़ दे और फोटोग्राफी के अपने जुम्म करने चागे। ये एक जोखिम भरा कदम था लेकिन जॉन सामाजी का पेक्षाओं के बजाए अपनी मूली बारा मिदेशे थी। अपने प्रेस्च जिवाजी में दृड़ था। इसने अनिश्चित्ता स्वीकार की रचनात्मत प्रक्रिया और आनन वे अपना रास्ता खुद बनाने की सुदंद्रता पाई ह। खाने के साथ मारिया का रिष्टा बिरोधी हो गया थी। कि इकाएका थे। मुझे एहसास हुआ कि मेरा महत्र मेरे बजन पर निर्भर नहीं है और ये कि सच्चे स्वास्थे में शारीरिक और मानसिक दोनों तरह की सेहत शामिल है। आत्मस्विकृती और उन चीजों पर ध्यान केंद्रत करने पर एपिक्टीटस के जोर से प्रेरित होकर जिने हम नियंत्रित कर सकते हैं। मारिया ने दया और करुणा की एक नई भावना के साथ अपनी स्वास्थे यात्रा शुरू करने का फैसला किया। उसने अपना ध्यान वजन घटाने से हटाकर समग्र स्वास्ती पर गेंद्रत करता है। अपने शरीर को स्वस्थ भोजन प्रदान करने और उन गतिविधियों में शामिन होने को प्राथि मिक्ता दी जिनका भास्तव में आनन्द लाते थे।